हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ बहुत स्वादिष्ट मिठाई की रेसिपी। ये मिठाई बहुत आसान है बनाना, बहुत इजी है बनाना। और ये बनाने के लिए ना हमें चाहिए चाशनी की ज़रूरत पड़ती है, ना ही मावे की, ना ही पनीर की और ना ही मिल्क पाउडर की। तो ये देखिए इसका लुकिंग कितना प्यारा आया है और इसे देखिए मैं तोड़ के दिखा रही हूँ आपको। बहुत ही टेस्टी बनती है मिठाई, bina gas जलाए हुए बना सकते हैं बहुत ही ईजिली। तो ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है। तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो डालूँ सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिले। तो चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैं Makhana मैं ली हूँ, एक कप से ज़्यादा है, ये मैं रोस्ट कर ली हूँ बस दो मिनट के लिए। और यहाँ पे आपको फाइन सा पाउडर बना लेनी है, बहुत ईजी तरीके से पिसा जाता है, ग्राइंड हो गया है। अब यहाँ पे मैं एक बाउल ले ली हूँ और उसी में मैं डाल दी हूँ। और फिर यहाँ पे मैं ले लूँगी छोटा वाला जार और यहाँ पे वन फोर्थ कप मैं चीनी ली हूँ और दो हरी इलायची। आपको ज़्यादा मीठा पसंद हो तो आप एक से दो चम्मच बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ देखिए फाइन सा पाउडर बन के रेडी हो चुका है। तो अब इसको हम एक छन्नी लेंगे और छन्नी से छान लेंगे। जो इलायची होती है ना वो थोड़ा सा नहीं मतलब ग्राइंड होता है तो इसे मतलब ईजिली ये छना जाता है, तो उसमें से अच्छे वो निकल जाता है, कर्ण होता है। तो तो ये देखिए छन्नी से मैं छान ली और फिर उसी मिक्सर जार को मैं छोटा वाला ले लूँगी और वन फोर्थ कप मैं यहाँ पे काजू और बादाम ले ली हूँ। आपको मतलब और मतलब किशमिश भी ले सकते हैं, Pista भी ले सकते हैं, आप आपकी पसंद। तो यहाँ पे मैं ग्राइंड करके उसी में मैं मिक्स कर रही हूँ। तो ये देखिए अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। बहुत इजी है फ्रेंड्स बनाना ये मिठाई। तो ये देखिए और यहाँ पे मैं दो से तीन चम्मच मैं दूध ली हूँ। ये नॉर्मल दूध है, मतलब रूम टेम्परेचर पे मैं रखी हुई थी। यहाँ पे आपको दूध गर्म नहीं लेनी है, यहाँ पे आपको ठंडा दूध लेनी है। आपके पास अगर मलाई हो तो मलाई भी ले सकते हैं यहाँ पे। तो ये देखिए आपको बाइंड करना है अच्छी तरीके से और मिक्स कर लेनी है। तो ये देखिए यहाँ पे बाइंड हो चुका है बहुत ही इजी तरीके से। तो यहाँ पे मैं दो मतलब हिस्सों में मैं बांट लूँगी और एक में मैं कलर डालूँगी और एक ऐसे ही रखूँगी। तो ये देखिए मैं यहाँ पे चॉपिंग बोर्ड पे मैं ऐसे रोल कर रही हूँ, बहुत ईजिली ये रो, रो, रोल हो जाती है। ये देखिए बहुत ही आसानी तरीके से। तो यहाँ पे मैं चरखुट्टा टाइप का मतलब चार चरखुट्टा जैसा होता है ना वैसे मैं बना रही हूँ। आपको गोल जैसा बनाना है तो वैसे भी आप बना सकते हैं। ये देखिए तो ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो इसको हम साइड पे रख लेंगे और अच्छे हल्के हल्के हाथों से आपको अच्छे से यहाँ पे आ, मतलब ये ऐसे कर लेनी है। तो ये देखिए एक प्लेट में मैं निकाल रही हूँ और इसमें मैं कलर डालूँगी। फ्रेंड्स यहाँ पे मैं Orange red food colour डाल रही हूँ। आप किसी भी कलर में बना सकते हैं, रेड में भी बना सकते हैं, ग्रीन में भी बना सकते हैं, येलो में भी बना सकते हैं। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, मतलब कोई भी कलर में आप बना सकते हैं। तो ये देखिए बहुत अच्छा से इसमें कलर आ चुका है। और अब मैं इसको अच्छे से इसको मिक्स कर लूँगी, मसल लूँगी अच्छी तरीके से। और यहाँ पे आपको जब हाथ में चिपके तो यहाँ पे थोड़ा सा घी लगा करके चिकना कर लीजिए। तो ये देखिए मैं घी लगा ली हूँ और यहाँ पे एक बेलन लेंगे और इसको ऐसे ही मतलब बेलेंगे, जैसे रोटी बेलते हैं ना वैसे आपको बेल लेनी है यहाँ पे। तो इसको अच्छे से हम बेल करके ऐसे करेंगे, हाथ से भी ऐसे हो जाता है ये। और इसी के बीच में मैं डालूँगी जो पहले वाला मैं रोल बनाई थी ना वो वाला। तो ये देखिए आपको ऐसे बीच में रख करके आपको कवर कर देनी है, अच्छे से फोल्ड करनी है आपको। और ये थोड़ा सा फटेगा ना तो कोई मतलब टेंशन वाली बात नहीं है, यहाँ पे बहुत ईजिली ये अच्छे से ये कवर हो जाती है। तो ये देखिए बहुत इजी से ये कवर हो जा रही है बहुत अच्छा से। और ये फ्रेंड्स bina gas जलाए हुए आप पंखे में बैठ के आराम से आप बना सकते हैं इस मिठाई को, बहुत इजी है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी। तो ये देखिए आपको कवर कर लेनी है अच्छी तरीके से। और आप चाहें तो इसे ऐसे ही रख सकते हैं बिना सिल्वर पेपर का भी। तो मैं यहाँ पे सिल्वर पेपर में मतलब यहाँ पे कवर करके फोल्ड करके और मैं यहाँ पे आधे घंटे के लिए मैं फ्रिज में डाल दूँगी। तो आधा घंटा के लिए फ्रिज में डाल करके तब मैं इसको कटिंग करूँगी। तो यहाँ पे देखिए आधा घंटा हो चुका है। अब देखिए यहाँ पे मैं Silver work लगाना भूल गई थी, मैं बाद में लगाई थी, वो सूट नहीं हो पाया। तो ये देखिए कितना अच्छा से ये कटिंग हो रहा है ना, बहुत ही आसानी से, कोई आपको दिक्कत नहीं आएगी। और ये लुकिंग देखिए कितना प्यारा आया है, बहुत ही अच्छा है।
कल
और यहाँ पे मैं सजा ली हूँ और ये देखिए मैं दिखा रही हूँ कितना इसका दानेदार सा टेक्सचर आया है, बहुत ही अच्छा है।
तोड़। अच्छा।
और यहाँ पे मैं थोड़ा सा Pista कटिंग करके लगा रही हूँ, आप चाहे तो यहाँ पे बादाम भी लगा सकते हैं, नहीं तो ऐसे भी रख सकते हैं। ये बहुत प्यारा लगता है देखने में। तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।